दोस्तों, PM Narendra Modi ने जब मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का उद्घाटन किया तो हर कोई इस पुल को देखकर हैरान हो गया, और हो भी क्यों ना, क्योंकि इसकी डिजाइन वाकई लाजवाब है। करीब 17,840 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से बना यह पुल 21.8 किलोमीटर लंबा है। समुद्र के ऊपर इसकी लंबाई लगभग 16.5 किलोमीटर है और जमीन पर लगभग 5.5 किलोमीटर है। इसके निर्माण में 1,77,903 metric ton steel और 5,04,253 metric ton cement का इस्तेमाल किया गया है। यह अपने आप में इंजीनियरिंग का एक बेजोड़ नमूना है। इसमें भारत में पहली बार Orthotropic steel deck का इस्तेमाल किया गया है। marine construction और अंडर वाटर piling के लिए एडवांस टेक्निक्स का यूज किया गया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस पुल को बनाने वाली कंपनी कौन सी है? ये वही कंपनी है जिसकी चर्चा आज सबसे ज्यादा हो रही है, क्योंकि यही कंपनी आज करोड़ों सनातनियों के सपने को साकार करने में लगी है। जी हां, यह कंपनी ram mandir का निर्माण कर रही है। हम आपको इस कंपनी के बारे में बताएं उससे पहले देख लेते हैं कि इस कंपनी ने देश में और क्या-क्या कीर्तिमान रचा है। गुजरात के केवड़िया में नर्मदा नदी के किनारे सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी का निर्माण भी इसी कंपनी ने किया था। 182 मीटर ऊंची यह दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति है। इसे पूरा करने के लिए 300 इंजीनियरों और 3000 श्रमिकों ने लगभग साढ़े तीन साल तक काम किया। इसे बनाने के लिए 70,000 टन सीमेंट, 25,000 टन स्टील और 12,000 कॉपर पैनल का इस्तेमाल किया गया है। स्टैचू के अंदर 4 हाई स्पीड लिफ्ट हैं। इसे इस तरह से डिजाइन किया गया है कि भूकंप के तेज झटके या 60 मीटर प्रति सेकंड जितनी हवा की रफ्तार भी इस मूर्ति का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। अहमदाबाद में दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाने का श्रेय भी इसी कंपनी को जाता है। नरेंद्र मोदी स्टेडियम में 1,10,000 दर्शकों के बैठने की व्यवस्था है। ओडिशा के राउरकेला में दुनिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम भी इसी कंपनी ने बनाया है। 2011 में वानखेड़े स्टेडियम की क्षमता विस्तार का काम भी इसे ही सौंपा गया था। 2006 में इस कंपनी ने चेन्नई में जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम को रिकॉर्ड 260 दिन में तैयार किया था। देश के बाहर इस कंपनी ने कतर में अहमद बिन अली स्टेडियम और बारबाडोस के केंसिंगटन ओवल स्टेडियम भी बनाया है। अयोध्या में भगवान राम के भव्य मंदिर का निर्माण भी यही कंपनी कर रही है। दावा किया जा रहा है कि 1000 साल तक कोई आंधी, तूफान या भूकंप, बाढ़ इस मंदिर को हिला नहीं पाएगी। ram mandir में 22 जनवरी को भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होगी, जिसके बाद मंदिर आम लोगों के लिए खुल जाएगा। इसे पूरी तरह से पत्थरों से बनवाया जा रहा है। इसमें सीमेंट और लोहे का कम से कम इस्तेमाल हुआ है। ऐसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट को जमीन पर उतारने वाली ये दिग्गज कंपनी है larsen and toubro.
ये कंपनी आजादी से पहले बनी थी। कंपनी को डेनमार्क से आए दो इंजीनियरों ने बनाया था और आज यह दुनिया की टॉप कंस्ट्रक्शन कंपनियों में से एक है। इसने भारत और दुनिया में कई प्रोजेक्ट बनाए हैं। एल की शुरुआत डेनमार्क से आए दो इंजीनियरों हेलिंग होलोक लार्सेन और सोरेन क्रिश्चियन टुर्बो ने की थी। साल 1946 में इसकी स्थापना मुंबई के एक छोटे से कमरे से हुई थी और आज दुनिया के 30 से ज्यादा देशों में यह कंपनी काम कर रही है। तो ram mandir के निर्माण के बाद यह कंपनी अपने पोर्टफोलियो में एक बड़ा प्रोजेक्ट ऐड जरूर कर लेगी, लेकिन करोड़ों सनातनियों के दिल में इस कंपनी की इज्जत बढ़ जाएगी। आप इस शानदार कंपनी के बारे में क्या सोचते हैं और ram mandir को लेकर के कितने उत्साहित हैं, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए और तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए aaryaanews को। धन्यवाद।